आज है एक फरवरी और एक फरवरी से आप लोग देख रहे होंगे कि विड्रॉल जो लगते हैं हमारे वो विड्रॉल नहीं लग रहे हैं। तो इसके लिए ऑलरेडी मैंने आ, कुछ दिन पहले भी एक ऑडियो दिया था कि इस बार जो विड्रॉल हैं वो एक तारीख से विड्रॉल बंद कर दिए जाएंगे। तो कुछ लोगों को डाउट था कि शायद 224 वाला जो फर्स्ट विड्रॉल लगता है वो वो चलता रहेगा, तो ऐसा नहीं है, विड्रॉल वो भी विड्रॉल ही है। तो विड्रॉल सारे बंद किए गए हैं एक तारीख से लेके दस तारीख तक, क्योंकि आप सभी लीडर्स को पता है कि 10 तारीख को एक बहुत ही अहम मीटिंग रखी गई है जो कि कंपनी के हेड ऑफिस में होगी, और जिस मीटिंग में सिर्फ जो टॉप लीडर्स हैं, जो कंपनी के मेन पिलर्स हैं, जहां से स्टार्टअप हुआ है, तो वो सभी लीडर यानी कि सभी थर्ड लेवल अचीवरों को बुलाया गया है। लेकिन साथ में मैंने फिर दो तीन दिन पहले ऑडियो दिया था कि जो थर्ड लेवल अचीवर हैं, अगर वो अपनी अपनी टीम में से कुछ अच्छे लीडर्स जो सेकंड लेवल अचीवर हों कम से कम, उनको भी लेके अगर आना चाहें, जो रिस्पॉन्सिबल हों, एक बिजनेसमैन की तरह सोच रखते हों, जो बड़ी बड़े सपनों के साथ सोच रखते हों और अच्छा काम करना चाहते हों और कर भी रहे हों, तो ऐसे जो लीडर्स हैं, चाहे भले ही वो सेकंड लेवल अचीवर क्यों ना हो, वो लोग भी अगर आना चाहें तो आप लोग अपने साथ में उनको लेके आ सकते हैं। तो जितने भी सेकंड लेवल अचीवर हैं, अगर वो आना चाहते हैं तो वो अपने अपने अपलाइन में जो भी उनका थर्ड लेवल अचीवर है, अपने अपने अपलाइन थर्ड लेवल को वो कॉल करें, उनसे बात करें और उनसे अपनी पूरी सहमति लेकर के अपने प्लानिंग करें आने की। जो लोग ज़्यादा दूर से आ रहे हैं वो लोग 9 तारीख को शाम तक पहुंच जाएं, तो उनका शाम का सारा इंतज़ाम कंपनी की तरफ से कर दिया जाएगा। और जो लोग नज़दीकी हैं, जो दिन के दिन आना चाहते हैं, तो वो लोग 10 तारीख को सुबह मॉर्निंग में 9 बजे तक पहुंचने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम लोग 10 या साढ़े दस बजे मीटिंग स्टार्ट कर देंगे। तो सुबह 9 बजे तक पहुंचने की कोशिश करें जो आसपास के लोग हैं, जो सेकंड लेवल या थर्ड लेवल अचीवर अगर आना चाहते हैं तो। और ये पूरा दिन भर मीटिंग रहेगी, बहुत सारे मुद्दों पे हम लोग बात करेंगे। एक्चुअली मुद्दे क्या हैं कि बहुत सारे यूज़र जो नहीं आ पाएंगे उनको भी सारी चीज़ें हम लोग 10 तारीख को क्लियर करेंगे, चाहे वीडियो के माध्यम से चाहे ऑडियो के माध्यम से। लेकिन मैं सिर्फ दो तीन चीज़ें आप लोगों को कहना चाहूँगा कि मैं हमेशा बोलता हूँ सर, बी पॉजिटिव ऑलवेज, और बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ बने ही रहना है, आज भी कल भी और हमेशा हमेशा ज़िंदगी में कभी नेगेटिव नहीं होना है, हमेशा पॉजिटिव रहना है। आ, बात करें अगर हम आ, सिस्टम की, तो सिस्टम में देखिए कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। डेढ़ साल हो चुका है, आज डेढ़ साल से अगर सिंगल वन डे भी अगर पे आउट कंपनी की तरफ से डिले हो तो मुझे बताएं, अगर किसी का प्रोडक्ट कभी मिला ही ना हो तो मुझे बताएं, डिले ज़रूर हुआ है। तो बहुत सारी चीज़ें दुरुस्त चल रही हैं। फ्री कॉन्सेप्ट के अंदर करोड़ों रुपए का पे आउट हर महीने कंपनी डिस्ट्रीब्यूट करती है। बहुत सारे लोगों ने यहाँ से हज़ारों रुपए कमाए हैं, लाखों रुपए भी कमाए हैं, और कुछ लोग उन्होंने तो अच्छा खासा पैसा भी कमाया है। जो टॉप लीडर्स हैं उन्होंने पैसा भी अच्छा कमाया है।
तो नो डाउट इस तरीके से का प्लान, इस तरीके की कंपनी पूरे हिंदुस्तान में तो कोई नहीं है, इसको तो हम लोग दावा करते हैं और आप लोगों को भी पता है, आप सभी यूज़र्स को भी पता है, आप सभी लीडर्स को भी पता है। लेकिन फिर भी पिछले कुछ महीनों से, पिछले लगभग डेढ़ दो महीने से कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी। प्रॉब्लम्स यानी कि कुछ इस तरीके की चीज़ें हो रही थी कि इतना कुछ करने के बावजूद भी कंपनी इतना काम कर रही है, इतना ईमानदारी से काम कर रही है, प्रोडक्ट भी है, सब चीज़ें हैं, इतना बड़ा ऑफिस है कंपनी का, सारे सिस्टम है, सिस्टमेटिकली काम चल रहे हैं, करोड़ों रुपए का पे आउट मार्केट में जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी जो ग्रोथ होनी चाहिए आप लीडरों की, वो ग्रोथ नहीं हो रही है। तो उसके पीछे कुछ रीजंस हैं, जो रीज़न पिछले डेढ़ दो महीने के अंदर हमने खोज के निकाले हैं और उन्हीं पॉइंट्स पे, उन्हीं चीज़ों पे हम हमें बात करनी है, क्योंकि अगर हम आगे भी उसी तरीके से चलते रहेंगे तो जिस तरीके से अभी तक हुआ है वैसे ही आगे भी होगा। लोग आते रहेंगे, लोग जाते रहेंगे, तो क्या होगा, ना तो आप लोगों की ग्रोथ होगी और ना ही कंपनी की ग्रोथ होगी। इन सभी मुद्दों को लेकर के छोटे-छोटे कुछ पॉइंट्स हैं, जिन पॉइंट्स के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। कंपनी ने पिछले डेढ़ दो महीने के अंदर जो भी चीज़ें हुई हैं उन सभी चीज़ों को देखते हुए, आप लोगों की इनकम की ग्रोथ नहीं हो रही है उस पे विचार करते हुए, और भी बहुत सारे मुद्दे कि इतना सारा बड़ा पे आउट, करोड़ों रुपए में पे आउट देने के बावजूद भी मार्केट में कंपनी की नेगेटिविटी क्यों, इन सारे मुद्दों को लेकर के हमने बहुत कुछ सोचा है और उसको सोचने समझने के बाद हमने कुछ रणनीति बनाई है, कुछ पॉइंट्स हमने कंपनी की तरफ से हमने ईजाद किए हैं, लेकिन हम नहीं चाहते कि वो सिर्फ आपके ऊपर थोप दिए जाएं। इसीलिए ये 10 तारीख की मीटिंग हमने रखी है, जिस 10 तारीख की मीटिंग में आप सभी लोगों के जो लीडर्स हैं, जो आपके सेकंड लेवल अचीवर हैं या थर्ड लेवल अचीवर हैं, वो आमंत्रित हैं कंपनी के ऑफिस में, तो वो लोग आ सकते हैं और वहाँ पे आकर के हम पूरा दिन भर इन सारे मुद्दों पे बात करेंगे। कंपनी की तरफ से जो रणनीति बनाई गई है, जो जिसमें सबका फ़ायदा है, सबका फ़ायदा यानी कि यूज़र का भी फ़ायदा, कंपनी का भी फ़ायदा, लीडर्स का भी फ़ायदा, विन विन सिचुएशन के अंदर तहत हमने सारी प्लानिंग की है। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि क्या कंपनी प्लान चेंज करने जा रही है, तो बिल्कुल नहीं, ये मैं आपको बिल्कुल क्लियर कर देता हूँ। प्लान का मतलब होता है कि प्लान के अंदर जो कैलकुलेशन का पार्ट आता है, वो कैलकुलेशन के अंदर किसी भी प्रकार की कोई चेंजेस नहीं है। सिर्फ और सिर्फ कुछ छोटे-मोटे कुछ एक्शंस हैं, कुछ बदलाव छोटे-मोटे हमें करने पड़ सकते हैं, वो हम देखेंगे 10 तारीख के मीटिंग के बाद। तो अभी फ़िलहाल मैं आप लोगों को बस इतना ही कहूँगा सर, पॉजिटिविटी को बना के रखें। मार्केट में एक परसेंट की भी नेगेटिविटी नहीं होनी चाहिए। ये 10 दिन हमारे लिए बहुत अहम है। आप सभी लीडर्स की जिम्मेवारी है कि अपनी अपनी टीम के अंदर पॉजिटिविटी को बनाएं, अपनी अपनी टीम को हैंडल करें, अपनी अपनी टीम को 10 तारीख तक आपको सिर्फ रोकना है और काम को कंटिन्यू रखना है, काम को बल्कि और ज़ोरों शोरों से करना है। और 10 तारीख की मीटिंग में जो भी लीडर्स आप लोगों के आ रहे हैं तो वो सभी लीडर्स और कंपनी आमने सामने बैठ के सारे मुद्दों पे बिल्कुल सीरियस तरीके से हम लोग आगे डिसीज़न लेके आगे वर्क करेंगे। सो, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी लीडर्स और सभी यूज़र्स मिलजुल के पूरी पॉजिटिविटी के साथ बने रहेंगे। और सिर्फ ये जो 10 दिन के लिए हमने जो रिचार्ज को भी अभी हमने बंद कर दिया है दस दिनों के लिए, क्योंकि रिचार्ज में एयरटेल और जियो का तो वैसे ही प्रॉब्लम चल रहा था, लेकिन फिर हमने क्योंकि मार्केट में नेगेटिविटी तो हो ही रही है तो हमने इस पर भी कुछ फाइनल निर्णय लेने के लिए कुछ डिसीज़न लिए हैं, तो हमने फ़िलहाल इसको भी दस दिनों के लिए रोक दिया है। तो दस तारीख को फाइनलाइज मीटिंग होने के बाद ग्यारह तारीख से ही सारी चीज़ें दुरुस्त चलेंगी। किस तरीके से चलेंगी, क्या-क्या होगा, कैसे हम लोग आगे की रणनीति बनाएंगे, किस तरीके से मीटिंग सेमिनार्स होंगे ऑल ओवर इंडिया, किस तरीके से हम लोग प्लानिंग करेंगे, किस तरीके से लीडर काम करेंगे, किस तरीके से कंपनी काम करेगी, किस तरीके से यूज़र काम करेगा, वो सारी रणनीति हमें बनानी पड़ेगी। क्योंकि जब भी कोई, अगर मान लीजिए कोई प्रॉब्लम का आभास हो रहा है, प्रॉब्लम है नहीं, लेकिन हमें थोड़ा सा ये आभास हो रहा था कि अगर इसी तरीके से चलता रहा जिस तरीके से अभी फ़िलहाल चल रहा है, और अगर इस पे गहन चिंतन नहीं किया गया तो आने वाले समय के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम क्या प्रॉब्लम का इंतज़ार करें कि प्रॉब्लम जब हो जाएगी तब देखेंगे क्या करना है, तब समय नहीं मिलता है सर। मैं आपको क्लियर कट बता देता हूँ कि अगर प्रॉब्लम एक बार आ गई, वो खड़ी हो गई दरवाजे पे, तो फिर उसका सोल्यूशन निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आपको प्रॉब्लम का कोई आभास है, कोई चिंता है उस चीज़ की, और आप पहले से ही अगर अपने आप को व्यवस्थित कर लेते हैं तो एक बहुत अच्छा निर्णय रहता है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि कंपनी और लीडर्स सभी मिलके एक बहुत बढ़िया निर्णय हम लोग लेने जा रहे हैं, और जो कि पॉजिटिविटी ही लेके आएगा, नेगेटिविटी बिल्कुल नहीं लेके आएगा। और काम डबल नहीं, मैं कहूँगा कि शायद हो सकता है, मुझे पूरी उम्मीद है कि 10 गुना 20 गुना ज़्यादा बढ़ जाएगा, आप लोगों की इनकम ज़्यादा बढ़ जाएगी। और आप लोगों की इनकम बढ़ाना ही मेरा कर्तव्य है, इसी के लिए हम लोग काम कर रहे हैं। तो कंपनी जो है पूरी ईमानदारी से काम कर रही है और आगे भी करती रहेगी। बस आप लोगों का थोड़ा सहयोग चाहिए, आप लोगों का साथ चाहिए। तो सभी लीडर्स जो हैं पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी मेहनत के साथ अपनी अपनी टीम को पूरा मोटिवेट रखें, उनको हैंडल करें। और 10 तारीख तक जो भी चीज़ें रोकी गई हैं उसके बारे में जो जो इन्फॉर्मेशन है आप लोग अपनी अपनी टीम में ज़रूर दें। और 10 तारीख की मीटिंग में जितने भी थर्ड लेवल अचीवर्स हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि एक भी व्यक्ति कोशिश यही करें कि एक भी व्यक्ति ना बचे, सभी लोग आए, जितने थर्ड लेवल अचीवर हैं वो सभी लोग आएँ, ऐसी आ, मैं उम्मीद करता हूँ। और उसके बाद आ, वो अपने साथ में अपनी अपनी टीम में से जो उनके जुझारू लीडर हैं, जो एक रिस्पॉन्सिबल लीडर हैं, वो सेकंड लेवल होने चाहिए मिनिमम, क्योंकि देखिए फर्स्ट लेवल वाले भी बहुत अच्छे लीडर हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हम इमीडिएटली इतने सारे लोगों को नहीं बुला पाएंगे, उनसे फिर नेक्स्ट टाइम हम लोग मीटिंग करेंगे। लेकिन फ़िलहाल आप सभी थर्ड लेवल अचीवर और अपनी अपनी टीम में से अगर एक एक दो दो सेकंड लेवल अचीवर को आप लेके आना चाहें, रिस्पॉन्सिबल जो लीडर हो आपकी नज़र में, तो उनको आप लेके आ सकते हैं इस दस तारीख की मीटिंग में। बस आने से पहले आठ तारीख तक मुझे एक बार फाइनलाइज आप लोग ज़रूर बताएंगे। सभी थर्ड लेवल अचीवर, आप लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आपके साथ या आपकी टीम में से कितने सेकंड लेवल अचीवर आ रहे हैं, ताकि हम लोग उनकी रहने खाने पीने की जो व्यवस्था है नौ तारीख की रात की और दस तारीख की, तो ये पूरी व्यवस्था जो है हम लोग सही से कर पाएँ। So thank you, all the best, be positive always. मिलते हैं दस तारीख।